नमस्कार, welcome you all once again. एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का। जैसा कि आप सभी को पता है, बीएससी पार्ट सेकंड के लिए हमने फिनॉल शुरू किया हुआ है। यूनिट सेकंड लगभग ख़त्म होने को है, ठीक है। आज हम, हमने कुछ पिछले रिएक्शंस में, सॉरी, पिछले लेक्चर में कुछ रिएक्शंस पढ़े थे। कौन-कौन से पढ़े थे? इलेक्ट्रोफिलिक प्रतिस्थापन अभिक्रियाएं पढ़ी थी, ठीक है, और कुछ रिएक्शंस देखे थे। आज भी हम कुछ रिएक्शंस देखने वाले हैं phenols के और कुछ नेम रिएक्शंस देखने वाले हैं। पिछले रिएक्शंस में भी हमने कुछ नेम रिएक्शन देखी थी और जितनी भी नेम रिएक्शन होती हैं वो सभी बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं, वो डायरेक्ट पूछ ली जाती हैं या आपको उनके रिएजेंट्स का याद होना चाहिए, ठीक है, और डायरेक्ट नेम से भी पूछ ली जाती हैं, तो वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती हैं, तो आपको उन पर ज़्यादा ध्यान देना है, ठीक है। तो आज जो हम अभिक्रिया पढ़ने वाले हैं वो है, चल क्या रही, फिनॉल की अभिक्रियाएँ चल रही थी। फिनॉल की रासायनिक अभिक्रियाएँ चल रही हैं, तो देखते हैं हम कुछ और रिएक्शंस फिनॉल के। जो हम रिएक्शन देखने वाले हैं वो है अपचयन। क्या है? अपचयन, रिडक्शन, ठीक है। तो इसमें होता क्या है कि जब फिनॉल को, जब फिनॉल को रेने निकल तथा H2 गैस के साथ अभिकृत किया जाता है, अभिकृत किया जाता है तो, तो क्या होता है, तो, तो अपचयित उत्पाद प्राप्त होता है, ठीक है। देखेंगे ये रिएक्शंस कैसे होती हैं। ये है फिनॉल, फिनॉल, ठीक है। जब हम इसकी रिएक्शन कराते हैं एच टू एन आई से, निकल की उपस्थिति में, रेने निकल की उपस्थिति में एच टू से कराते हैं, तो होता क्या है, यहाँ पर थ्री एच टू लिए जाएँगे, तो जितने भी डबल बॉन्ड हैं, ये जितने भी डबल बॉन्ड हैं ये सभी हट जाएँगे और यहाँ पर कौन आ जाएगा, हाइड्रोजन आ जाएगा। और ये जो रिएक्शन होती है ये हम पहले भी बहुत बार कई बार देख चुके हैं, ये किसके थ्रू होती है, फ्री रेडिकल के थ्रू होती है। यहाँ से एच रेडिकल बनते हैं और ये डबल बॉन्ड भी टूट कर क्या बनाते हैं, रेडिकल बनाते हैं ना। इस तरीके से टूटेंगे तो एक यहाँ पर रेडिकल होगा, यहाँ पर रेडिकल होगा, एच रेडिकल होगा, तो ये एच रेडिकल से क्या हो जाएँगे, कंबाइन हो जाएँगे। तो इस तरह से जितने भी डबल बॉन्ड हैं उसकी जगह पर कौन आ जाएगा, हाइड्रोजन जुड़ जाएगा। तो ये प्रोडक्ट हमको प्राप्त होगा।
यहाँ पर है OH ग्रुप और सारे के सारे डबल बॉन्ड क्या हो चुके हैं, रिड्यूस्ड हो चुके हैं, ठीक है। तो यह है क्या, ये है साइक्लोहेक्साइल एल्कोहल, है ना, साइक्लोहेक्सेन रिंग है, उस पर OH ग्रुप लगा है तो इसको बोलेंगे साइक्लोहेक्साइल एल्कोहल, ठीक है। तो ये बनता है हमारे पास साइक्लोहेक्साइल एल्कोहल बनता है अब हम रिडक्शन अभिक्रिया में, ठीक है। तो अब हम देखने वाले हैं हमारी दूसरी रिएक्शन, नोट कीजिए जल्दी से, आगे चलते हैं फिर, ठीक है। जो नेक्स्ट रिएक्शन है हमारी वो है राइमर टीमान, राइमर टीमान अभिक्रिया। इंपॉर्टेंट है, अगेन नेम रिएक्शन है, नाम से है, नेम रिएक्शन है, राइमर टीमान रिएक्शन, राइमर टीमान अभिक्रिया। तो ये भी क्या होगी हमारे लिए, इंपॉर्टेंट होगी, ठीक है। देखते हैं भाई क्या होता है इसके अंदर। तो राइमर टीमान रिएक्शन जो होती है वो सैलिसिल एल्डिहाइड बनाने के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रिएक्शन है। क्या बनाते हैं, सैलिसिल एल्डिहाइड, ठीक है। अगर आपको याद हो तो क्या कहते हैं, इससे कल नेक्स्ट जो हमारी वीडियो थी इससे पहले वाली, उसमें भी हमने एक गाटरमान कोच अभिक्रिया की थी, उसमें भी हमारा क्या बना था, सैलिसिल एल्डिहाइड बना था, लेकिन वो क्या था, माइनर प्रोडक्ट था। मेजर प्रोडक्ट कौन सा था, पैरा वाला था, है ना। और अब यहाँ पर जो मेजर प्रोडक्ट बनेगा वो सैलिसिल एल्डिहाइड होगा, यानी कि ऑर्थो प्रोडक्ट जो होगा वो यहाँ पर मेजर होगा और पैरा वाला क्या होगा यहाँ पर माइनर होगा। तो इसका मतलब बेसिकली हम कहेंगे कि जो फिनॉल है उसका फॉर्मलीकरण होना है। क्या होना है, फॉर्मलीकरण। फॉर्मलीकरण का मतलब जो फिनॉल की रिंग है उस पर फॉर्मिल ग्रुप आकर जुड़ जाएगा, तो इसको बोलते हैं हम फॉर्मलीकरण अभिक्रिया। तो देखते हैं इसमें क्या होगा, ठीक है। तो यहाँ पर हमें क्या करना है, हमें फिनॉल लेना है, फिनॉल के साथ ही कराएंगे। तो फिनॉल के कैसा, क्षारीय विलयन। तो फिनॉल हम यहाँ लिख सकते हैं, फिनॉल के क्षारीय विलयन को, फिनॉल के क्षारीय विलयन को 60 डिग्री सेंटीग्रेड ताप पर, ठीक है, किसके साथ, क्लोरोफॉर्म, क्लोरोफॉर्म के साथ, क्लोरोफॉर्म के साथ पश्चवाहित, पश्चवाहित करने पर ऑर्थो व पैरा प्रतिस्थापी प्राप्त होते हैं, ठीक है, प्राप्त होते हैं। और यहाँ पर जो ऑर्थो प्रतिस्थापी है, ऑर्थो प्रतिस्थापी अधिक मात्रा में प्राप्त होता है, ऑर्थो प्रतिस्थापी अधिक मात्रा में प्राप्त होता है। यानी जो ऑर्थो प्रोडक्ट होगा वो यहाँ पर मेजर प्रोडक्ट होगा, है ना। तो ये रिएक्शन क्या है भाई, ये रिएक्शन क्या है, ये रिएक्शन ये है, पहले रिएक्शन नोट कीजिए फिर मैकेनिज्म देखेंगे। ये है फिनॉल, क्लोरोफॉर्म और क्षार के साथ इसकी रिएक्शन होगी, इसको पश्चवाहित किया जाएगा। तो क्या फॉर्म होता है, दो प्रोडक्ट फॉर्म होंगे, ठीक है। यहाँ पर OH ग्रुप एक तो होगा, ये क्या है, ये इसका नाम है सैलिसिल एल्डिहाइड, सैलिसिल एल्डिहाइड, या इसको हम बोल सकते हैं ऑर्थो हाइड्रोक्सी बेंजल्डिहाइड, ठीक है। और दूसरा क्या बनेगा, दूसरा बनेगा पैरा प्रोडक्ट, ओ एच यहाँ पर आ जाएगा। पैरा पोजीशन पर कौन सा ग्रुप आ जाएगा, C double bond O H, तो ये क्या हो जाएगा, पैरा हाइड्रोक्सी बेंजल्डिहाइड, ठीक है। ये प्रोडक्ट जो होगा ये हमारा क्या होगा, मेजर प्रोडक्ट होगा, ज़्यादा मात्रा में बनेगा, और ये क्या होगा, हमारा माइनर प्रोडक्ट होगा, बहुत कम मात्रा में प्राप्त होगा। तो इस तरह से इस अभिक्रिया द्वारा सैलिसिल्डिहाइड का निर्माण किया जाता है। नोट कीजिए, फिर मैकेनिज्म देखते हैं, नोट कीजिए जल्दी से, इसका मैकेनिज्म देखते हैं फिर, ठीक है। तो इसका मैकेनिज्म देखते हैं कैसा होता है। यहाँ पर मैकेनिज्म देखते हैं, यहाँ पर हमारे पास क्या है, क्लोरोफॉर्म है। क्लोरोफॉर्म को मैं ऐसे लिख दूं सी एल सी एल, और साथ में क्या है हमारे पास, क्षार होता है, के ओ एच हो सकता है, एन ए ओ एच हो सकता है। यहाँ पर कोई सा भी क्षार हम ले सकते हैं, के ओ एच भी ले सकते हैं और एन ए ओ एच भी ले सकते हैं, ठीक है। तो हमने क्या लिया था, के ओ एच लिया था, तो यहाँ पर हम जानते हैं के पॉजिटिव होगा, ये ओ एच माइनस होगा। ये क्या करेगा, ये प्रोटॉन एक्सेप्ट करता है। क्या करता है, प्रोटॉन एक्सेप्ट करता है, लेकिन कौन सा प्रोटॉन, थोड़ा नीचे लिखूं, इसका काम क्या है? प्रोटॉन एक्सेप्ट करना। तो ये रहा प्रोटॉन। यहाँ पर हम देख रहे हैं इस कार्बन पर तीन तीन क्लोरीन लगे हुए हैं। बहुत ज़्यादा माइनस आई इफ़ेक्ट लगाएँगे, अपनी तरफ़ इलेक्ट्रॉन खींचेंगे। तो ये जो प्रोटॉन होगा, ये बहुत ज़्यादा एसिडिक होगा। तो यहाँ से क्या होता है? यहाँ से क्या होता है? जैसे ये क्षार है, यहाँ से पानी तो बाहर निकल जाता है ओ एच माइनस और एच प्लस मिलकर पानी बाहर निकाल देता है। और ये जो बॉन्डिंग के इलेक्ट्रॉन है, ये कहाँ शिफ्ट हो जाते हैं? कार्बन पर। यानी कुछ ऐसा बन जाता है। C L C L C L carbon पर कैसा चार्ज आ गया? नेगेटिव चार्ज क्यों आया भाई? यहाँ तो कार्बन के चार इलेक्ट्रॉन थे, चार बॉन्ड बन रहे थे, है ना? और अब कार्बन के कितने हो गए? तीन इलेक्ट्रॉन, चार और एक पाँच। एक एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन आ गया ना कार्बन पर तो कैसा चार्ज आ गया? नेगेटिव चार्ज आ गया, ठीक है? फिर आगे क्या होगा? जैसे ही नेगेटिव चार्ज आता है तो यहाँ से क्लोरीन अपने इलेक्ट्रॉनों को लेकर बाहर निकल जाता है, अपने बॉन्डिंग के इलेक्ट्रॉनों को लेकर बाहर निकल जाता है। सी एल माइनस बाहर निकल जाता है। बनता क्या है? बनता है ये। यहाँ पर रह जाते हैं लोन पेयर, इसको बोलते हैं हम डाई क्लोरो कार्बीन। एक ऐसा कार्बन बचता है जिससे दो क्लोरीन ग्रुप जुड़े हुए हैं और एक क्या है, लोन पेयर जुड़ा हुआ है, है ना। तो अब बहुत से बच्चे क्या सोचेंगे कि इस पे तो लोन पेयर है और लोन पेयर है तो क्या करेगा ये, न्यूक्लियोफाइल की तरह काम करेगा। न्यूक्लियोफाइल यानी जो इलेक्ट्रॉन देते हैं, लेकिन भाई ये न्यूक्लियोफाइल की तरह काम नहीं कर सकता। क्यों नहीं कर सकता? क्योंकि इसके पास केवल छह इलेक्ट्रॉन है। छह इलेक्ट्रॉन क्यों? दो तो ये रहे, दो ये रहे और दो ये बॉन्डिंग में, तो टोटल कितने इलेक्ट्रॉन है इसके पास? सिक्स इलेक्ट्रॉन होते हैं। और सिक्स इलेक्ट्रॉन है तो ये कभी भी दान नहीं कर सकता इलेक्ट्रॉन, क्योंकि इसकी अष्टक पूरी ही नहीं है। न्यूक्लियोफाइल होने के लिए कंडीशन होनी चाहिए क्या, कि जो हमारा मॉलिक्यूल है उसकी अष्टक पूरी होनी चाहिए। अष्टक पूरी होनी चाहिए का मतलब क्या है, उसके ऑक्टेट में आठ इलेक्ट्रॉन होने चाहिए। जब तक आठ इलेक्ट्रॉन नहीं होंगे तब तक वो न्यूक्लियोफाइल की तरह कार्य नहीं करेगा। तो यहाँ पर तो सिक्स इलेक्ट्रॉन है, इसको तो इलेक्ट्रॉन चाहिए इसको अष्टक पूरी करने के लिए। तो ये किसका कार्य करता है? ये कार्य करता है इलेक्ट्रोफाइल का। किसका? इलेक्ट्रोफाइल का। ये जो कार्बीन होती है, ये जो कार्बीन बनी है, ये कैसी होती हैं? इलेक्ट्रोफिलिक नेचर की होती हैं, यानी कि इनको इलेक्ट्रॉन चाहिए, इनको खुद चाहिए, ये दे नहीं सकती। ठीक है, एक बात याद रखिएगा। तो यहाँ पर इंटरमीडिएट क्या बना, ये हमारा क्या है, रिएक्टिव इंटरमीडिएट है, इंटरमीडिएट। ठीक है, तो यहाँ पर हमारा इंटरमीडिएट, कोई पूछे राइमर टीमन रिएक्शन में इंटरमीडिएट क्या होता है, तो क्या होता है इंटरमीडिएट? कार्बीन होती है। क्या बनती है सबसे पहले? कार्बीन। और कार्बीन जिस प्रोसेस से बनती है इसको बोलते हैं अल्फा एलिमिनेशन। क्या बोलते हैं? अल्फा एलिमिनेशन द्वारा बनी है कार्बीन बनी है, और वो भी किसके द्वारा बनी है? अल्फा एलिमिनेशन द्वारा। अल्फा एलिमिनेशन क्या होता है? यहाँ पर दो बार एलिमिनेशन हुआ, दो बार ग्रुप बाहर निकले, एक बार एच निकला, एक बार सी एल माइनस निकला, और दोनों ही ग्रुप एक ही कार्बन से निकले, सेम कार्बन से, यानी अल्फा कार्बन से। तो जब दो ग्रुप एक ही कार्बन से बाहर निकलते हैं, एलिमिनेट होते हैं, उसको क्या बोलते हैं हम? अल्फा एलिमिनेशन बोलते हैं। तो यहाँ पर कार्बीन का निर्माण होता है किससे? अल्फा एलिमिनेशन द्वारा। ठीक है, अब आगे चलते हैं। कार्बीन बन गया भाई, ये हमारा इलेक्ट्रोफाइल है। और क्या है हमारे पास? हमारे पास है ये फिनॉल।
फिनॉल, ठीक है। बेस तो हमने साथ में लिया ही है, है ना, बेस तो साथ में लिया ही है, तो बेस में क्या होगा, ये के प्लस और ये ओ माइनस होगा, है ना। और ये प्रोटॉन जो होता है ये एसिडिक होता है, हम जानते हैं, पढ़ चुके हैं, हम काफ़ी देख चुके हैं। तो यहाँ पर क्या होगा, ये प्रोटॉन ले लेगा और माइनस एच टू हो जाएगा, और क्या बनेगा यहाँ पर, ये बन जाएगा हमारे पास ओ माइनस फिनॉक्साइड आयन। इसको कौन स्टेबलाइज करेगा, के प्लस, ठीक है, ओ माइनस बना। अब ये क्या करेगा, अब ये न्यूक्लियोफिलिक हो गई, ये कैसी हो गई, न्यूक्लियोफिलिक हो गई। तो क्या करेंगे, हम जानते हैं ये बॉन्ड इधर जाएगा और ये बॉन्ड कहाँ शिफ्ट होगा, ऑर्थो पोजीशन पर, क्योंकि ऑर्थो डेरिवेटिव जो है वो मेजर प्रोडक्ट है। तो कहाँ पर जाएगा, ऑर्थो पर जाएगा। तो क्या बनेगा, ये कुछ ऐसा बनेगा, ठीक है, ये बॉन्ड ऐसा है, ये एज it is रहेगा। यहाँ पर क्या आएगा, नेगेटिव चार्ज। अब क्या है हमारे पास, सी सी एल टू है, तो मैं इसको ऐसे बना दूं सी एल सी एल और यहाँ पर क्या है, लोन पेयर। अगर इस पर संकरण देखूं तो कौन सा संकरण है, दो तो बॉन्ड पेयर है और एक लोन पेयर है, तो संकरण कौन सा है, एस पी टू। इस कार्बन पर संकरण क्या है, एस पी टू संकरण होता है। और अगर एस पी टू संकरण है तो केवल दो पी ऑर्बिटल ने संकरण में भाग लिया है, एक पी ऑर्बिटल अभी भी इसके पास बची हुई है जो पूरी तरह से क्या होती है, खाली होती है, वैकेंट होती है। तो ये क्या है इसकी, खाली पी ऑर्बिटल। तो ये क्या है, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट ही तो होता है। क्या किसका कार्य करता है, इलेक्ट्रोफाइल का, इसको इलेक्ट्रॉन चाहिए तो कहाँ लेगा, अपनी खाली पी ऑर्बिटल में ये इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करता है। तो ये नेगेटिव चार्ज कार्बन की खाली पी ऑर्बिटल में ही देगा, ठीक है। और क्या फॉर्म हो जाएगा यहाँ पर, ये बन जाएगा, यहाँ पर क्या बन जाएगा, सी सी एल सी एल। जैसे ही इसने इसको इलेक्ट्रॉन दिए, जैसे ही इसने इसको इलेक्ट्रॉन दिए, कार्बन पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ गई और कैसा चार्ज आ गया, नेगेटिव चार्ज आ गया। कैसा आ गया, नेगेटिव चार्ज। यहाँ पर क्या है हमारे पास, डबल बॉन्ड ओ है, है ना। तो अब मैं इसको नीचे बना दूं, आगे रिएक्शन करना है तो इसको आगे रिएक्शन प्रोसीड करूंगी तो यहाँ नीचे बना देती हूँ, चलिए यहीं पे बना देती हूँ, इतना तो दिख रहा होगा। अब यहाँ पर क्या होता है, एक हाइड्रोजन होता है। अब ये जो रिंग थी पहले एरोमेटिक थी, पहले फिनॉल कैसा था, एरोमेटिक था, लेकिन इन सब चक्करों में इसकी एरोमेटिसिटी लॉस्ट हो गई है ना, इसकी एरोमेटिसिटी खत्म हो गई। अब ये वापस क्या चाहेगा कि मैं एरोमेटिक बन जाऊं, और एरोमेटिक बनने के लिए ये क्या करेगा, यहाँ पर ये जो प्रोटॉन है इस रिंग को एरोमेटिक बनाने के लिए अपनी कुर्बानी दे देगा, क्योंकि ये बेचारा एल, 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 जो प्रोटॉन है किसके बीच में फंसा हुआ है, एक तरफ तो नेगेटिव चार्ज है, एक तरफ क्या है, डबल बॉन्ड ओ है, दो दो माइनस आई इफेक्ट लगा रहे हैं ग्रुप, इनके बीच में फंसा हुआ है। तो ये क्या करेगा बेचारा, अपनी आहुति दे देगा, खुद की सुसाइड कर लेगा, H plus ले निकाल लेगा यहाँ से, और H plus को कौन ले लेगा, ये नेगेटिव चार्ज क्या कर लेगा, यहाँ से H plus को ले लेगा, ठीक है। और ये बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन अपने यहाँ शिफ्ट कर देगा, और जैसे ही इलेक्ट्रॉन यहाँ पर शिफ्ट करेगा, ये वाले इलेक्ट्रॉन कहाँ चले जाएंगे, ऊपर चले जाएंगे, है ना। तो क्या बनेगा हमारे पास, ये बनेगा यहाँ पर वापस से क्या बन गया, यहाँ पर वापस से बन गया ओ माइनस, ठीक है। और यहाँ पर क्या बन गया, सी एच, सी एल और सी एल लगा हुआ है, है ना। अब क्या होगा आगे देखते हैं। अब यहाँ पर क्या है कि जैसे सी एल सी एल ग्रुप लगा हुआ है तो अब यहाँ पर कौन होगा, एच के ओ एच के साथ हमने के ओ एच लिया है ना, तीन मोल्स लिए थे, कहीं तो यूज होंगे। तो अब यहाँ पर क्या होगा, इसको स्टेबलाइज कौन कर रहा होगा, के प्लस स्टेबलाइज कर रहा होगा, ठीक है। आगे क्या है हमारे पास, के ओ एच तो भरपूर मात्रा में था, के ओ एच तो हमने भरपूर मात्रा में लिया था बेस, और बेस का काम क्या है यहाँ पर ओ एच माइनस है, ठीक है। अब ये किसका काम करेगा, अब ये यहाँ पर क्लोरीन है, क्या है, क्लोरीन है दो दो, तो यहाँ पर ये कौन सी अभिक्रिया करेगा, ये करेगा एस एन टू। कौन सी अभिक्रिया करेगा, एस एन टू अभिक्रिया करेगा। एस एन टू हम कई बार पढ़ चुके हैं अल्कोहल में, है ना, आपको याद होगी, एस एन टू हम कई बार पढ़ चुके हैं अल्कोहल के अंदर। वहाँ क्या होता है, ओ एच माइनस जाता है, कार्बन पर अटैक करता है पीछे से, और सी एल माइनस क्या हो जाता है, बाहर निकल जाता है, है ना। तो यहाँ पर हम दो के ओ एच ले लें, हम क्या ले लें, दो के ओ एच ले लें, या चलिए एक ही के ओ एच लिया है आपने, तो होगा क्या यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पर हो जाएगा सी, ऐसे लिख दूं ओ एच, यहाँ पर है सी एल और एच तो पहले से था ही, ठीक है। एस एन टू रिएक्शन हुई, एक ओ एच, अब ओ एच के पास क्या होते हैं, लोन पेयर, ये लोन पेयर इधर देगा और यहाँ से सी एल माइनस क्या हो जाएगा, बाहर हो जाएगा। यहाँ से सी एल माइनस क्या हो गया, बाहर हो गया। क्या बना हमारे पास, हमारे पास कुछ ऐसा बनेगा, ओ माइनस के प्लस, ठीक है। होगा क्या यहाँ पर, होगा क्या यहाँ पर, ये था C H double bond O H positive, ये ओ एच पॉजिटिव बना, यहाँ से क्या होगा, माइनस एच प्लस होगा, एच प्लस यहाँ से बाहर निकलेगा, और जैसे यहाँ से एच प्लस बाहर निकलेगा तो क्या बन जाएगा, एच प्लस को कौन ले लेगा, ओ माइनस, ओ माइनस ले लेगा तो ये बन जाएगा ओ एच, और यहाँ पर क्या बन जाएगा, C double bond O H. क्या बन गया ये हमारे पास, सैलिसिल एल्डिहाइड। तो इस तरह से सैलिसिल एल्डिहाइड का निर्माण होता है, है ना। और इस रिएक्शन के अंदर क्या फॉर्म होता है, कार्बीन बनता है। इंटरमीडिएट कौन है हमारा, कार्बीन है। कौन है, कार्बीन, ठीक है। यहाँ एक स्टेप और जोड़ लेना, यहाँ पर हमने क्या किया है, यहाँ लिख दूं, यहाँ पर हमने एच थ्री ओ प्लस लिया हुआ है। एच थ्री ओ प्लस मतलब एसिड हाइड्रोलिसिस की है, ठीक है। यहाँ से एच प्लस तो निकला ही, यहाँ से सी एल माइनस निकला, एच प्लस को कौन ले लेगा, C L minus H C L बना के बाहर निकल जाएगा। साथ में हमने क्या लिया, वाटर लिया है, तो एच प्लस और वाटर मिलकर क्या बना लेगा, H three O plus. H three O plus से क्या हो जाएगा, इस ओ एच का प्रोटोनेशन हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से ये मैकेनिज्म पूरी होती है। नोट कीजिए जल्दी से, फिर आगे चलते हैं।
ठीक है, नोट कर ली, चलते हैं आगे। तो इसी तरह से आप पैरा प्रोडक्ट भी बना सकते हैं, लेकिन वो क्या होगा, माइनर प्रोडक्ट होगा। ठीक है, अगली जो रिएक्शन है वो है राइमर टीमान कार्बोक्सिलीकरण। अभी जो हमने पढ़ी थी राइमर टीमान, अभी पढ़ी थी ना, वो उसमें क्या हुआ था, फॉर्मलीकरण हुआ था। वहां क्या हुआ था, फॉर्मलीकरण। फॉर्मलीकरण का मतलब कौन सा ग्रुप जुड़ा था, formyl group, C H O group जो होता है उसको फॉर्माइल बोलते हैं। तो फॉर्माइल ग्रुप आकर जुड़ा था फिनॉल की रिंग पर। अब ये क्या है, राइमर टीमैन कार्बोक्सिलीकरण है। ये कार्बोक्सिलीकरण है तो यहाँ पर कौन सा ग्रुप आकर जुड़ेगा, कार्बोक्सिलिक समूह आकर जुड़ेगा। तो वहां पर क्या बना था, सैलिसिल एल्डिहाइड बना था, और यहाँ पर क्या बन जाएगा, कार्बोक्सिलिक ग्रुप आएगा तो एसिड बन जाएगा। क्या बन जाएगा, सैलिसिलिक एसिड बन जाएगा। ठीक है, तो ये रिएक्शन कैसे होती है, तो ये बिल्कुल उसी तरह होती है राइमर टीमान की तरह, लेकिन वहां पर हमने क्या लिया था, क्लोरोफॉर्म। अगर हम हमारा क्लोरोफॉर्म चेंज करके क्या ले लें, सी सी एल फोर ले लें, तो जो रिएक्शन होगी वो कौन सी होगी, राइमर टीमान कार्बोक्सिलीकरण। तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं कि यदि सी एच सी एल थ्री यानी क्लोरोफॉर्म के स्थान पर सी सी एल फोर प्रयुक्त किया जाए, प्रयुक्त किया जाए तो क्या निर्माण होता है, तो सैलिसिलिक एसिड का निर्माण होता है। किसका निर्माण होता है, सैलिसिलिक एसिड का निर्माण होता है। यानी कि वही सेम रिएक्शन है, बस क्लोरोफॉर्म की जगह क्या ले देना है आपको, सी सी एल फोर ले लेना है, है ना। फिनॉल साथ में कौन ले लिया, C C L four plus four K O H. यहाँ पर क्या बनेगा हमारे पास, ये बन जाएगा ओ एच, और यहाँ पर कौन सा ग्रुप आ जाएगा, C double one O O H, carboxylic group आ जाएगा। क्या आ जाएगा यहाँ पर, कार्बोक्सिलिक ग्रुप आ जाएगा। इसी को बोलते हैं हम सैलिसिलिक एसिड। ठीक है, मैकेनिज्म सेम सही रहेगा, बिल्कुल वैसा ही रहेगा लगभग। ठीक है, वहां पर बस क्या लिया था हमने, क्लोरोफॉर्म लिया था, और यहाँ पर क्लोरोफॉर्म की जगह सी सी एल फोर ले लिया, बस इतना सा चेंज है। ठीक है, तो ये बनेगा हमारे पास सैलिसिलिक एसिड। नोट कीजिए।
फिर अगली रिएक्शन देखते हैं। अगली जो रिएक्शन है वो है कपलिंग रिएक्शन। क्या है? कपलिंग रिएक्शन। कपलिंग रिएक्शंस को हिंदी में बोलते हैं युग्मन अभिक्रिया। ठीक है, जो नेक्स्ट रिएक्शन हम देखने वाले हैं वो है युग्मन अभिक्रिया, कपलिंग रिएक्शन। युग्मन अभिक्रिया यानी ये जो कपलिंग रिएक्शन है इसमें क्या होता है, इसमें डाइज बनती हैं। डाई मतलब जो हमारी डाई होती हैं, रंजक होते हैं, कलरफुल पदार्थ जो होते हैं, आपने डाई देखी होंगी ना, ये कलर करने के लिए जो यूज होते हैं, हेयर डाई का नाम सुना होगा। तो ये क्या होते हैं, एरोमेटिक कंपाउंड्स ही तो होते हैं इनके अंदर, जो कलर करते हैं, मतलब जो कलर लेकर आते हैं वो क्या होते हैं, एरोमेटिक कंपाउंड्स ही तो होते हैं। तो ये कह सकते हैं कि एक तरह की डाई फॉर्मेशन रिएक्शन है, यानी इसमें किसका निर्माण होगा, डाई का निर्माण होगा, जिनको हिंदी में हम क्या बोलते हैं, डाई को शायद रंजक बोलते हैं। तो रंजकों का निर्माण होगा, कलरफुल कंपाउंड बनेगा। ठीक है, तो ये रिएक्शन कैसे होगी, तो यहाँ पर ये जो रिएक्शन है, फिनॉल तो रहेगा ही भाई, फिनॉल पढ़ रहे हैं तो फिनॉल की किसके साथ, डाई एजोनियम, डाई एजोनियम बेंजीन, क्या यूज करेंगे हम, डाई एजो बेंजीन यूज करेंगे, जिसको बोलते हैं हम डाई एजोनियम बेंजीन। तो डाई एजोनियम बेंजीन लवण के साथ जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पर, कितने डिग्री सेंटीग्रेड पर, जीरो डिग्री सेंटीग्रेड, मतलब ये रिएक्शन जो होगी वो लो टेम्परेचर पर होगी, है ना, जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पर तथा दुर्बल क्षारीय माध्यम में, दुर्बल क्षारीय, दुर्बल क्षारीय माध्यम में फिनॉल की डाइएजोनियम लवण के साथ जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पर तथा दुर्बल क्षारीय माध्यम में अभिक्रिया से, अभिक्रिया से क्या प्राप्त होते हैं, चमकीले रंगीन यौगिक प्राप्त होते हैं, यौगिक प्राप्त होते हैं, है ना। इन्हीं यौगिकों को, चमकीले रंगीन जो यौगिक होते हैं इन्हीं को हम क्या बोलते हैं, डाइज बोलते हैं। डाई मतलब जो कलर के लिए यूज होती है ना। तो कह सकते हैं कि ये यौगिक क्या कहलाते हैं, ये यौगिक एजो डाई, एजोडाइज क्या कहलाते हैं, एजोडाइज, या हिंदी में लिखें तो एजो रंजक, एजो रंजक यानी कि एजो डाइज कहलाते हैं, है ना। तो ये रिएक्शन कैसे होगी, ये हमारे पास ये होगी रिएक्शन फिनॉल, यहाँ पर है हमारे पास फिनॉल, फिनॉल की रिएक्शन कराएंगे हम डाई एजोबेंजीन। डाई एजोबेंजीन क्या होती है, ये होती है ठीक है, इस नाइट्रोजन पर होता है पॉजिटिव चार्ज, और किससे इसका काउंटर आयन कौन होता है, सी एल माइनस। तो ये क्या है, ये है डाई एजो बेंजीन। क्या है, डाई एजो बेंजीन है। तो डाई एजो बेंजीन के साथ माध्यम कैसा रहता है हमारा, दुर्बल क्षारीय माध्यम रहेगा। माध्यम कैसा है हमारा, जो माध्यम है वो दुर्बल क्षारीय रखा जाता है, यानी कि वीक बेस लिया जाता है, या क्षार का बहुत ही ज़्यादा तनु विलयन लिया जाता है। ठीक है, तो हमारे पास प्रोडक्ट क्या फॉर्म होता है, मैं इसको ऐसे लिख दूं प्रोडक्ट को, यहाँ पर तो है ओ एच, ठीक है, तो पैरा प्रोडक्ट फॉर्म होता है, यहाँ पर भी क्या होता है, पैरा प्रोडक्ट। तो इस तरीके से प्रोडक्ट बनता है, ये बनता है। ठीक है, ये क्या है, एक डाई है, इसका रंग, इसका क्या होता है, ये डाई है, गहरे रंग की होती है, इसको बोलते हैं पैरा हाइड्रोक्सी। ठीक है, ये तो पैरा हाइड्रोक्सी हो गई। ठीक है, पैरा हाइड्रोक्सी एजो बेंजीन, क्या है इसका नाम, पैरा हाइड्रोक्सी एजो बेंजीन होता है इसका नाम। नोट कीजिए, फिर देखते हैं इसका मैकेनिज्म कैसे होती है, जल्दी से नोट कीजिए। चलिए फिर चलते हैं आगे। नेक्स्ट जो रिएक्शन देखने वाले हैं, सॉरी पहले इसका मैकेनिज्म देखना है हमें, इस रिएक्शन का मैकेनिज्म देखते हैं कि कैसे होती है। देखते हैं, यहाँ है हमारे पास फिनोल, ये है हमारे पास फिनोल है। ठीक है, हमने माध्यम कैसा लिया है, दुर्बल क्षारीय लिया है, क्षारीय माध्यम लिया है तो क्षारीय माध्यम में क्या होगा, ओ एच माइनस होगा, है ना, और ओ एच माइनस का काम क्या है, प्रोटॉन लेने का, है ना। ओ एच मान लो क्या लिया हमने, एन ए ओ एच लिया है, ठीक है, तो ये क्या करेगा, प्रोटॉन ले लेगा और एच टू ओ बाहर निकल जाएगा। बनेगा क्या हमारे पास, बनेगा हमारे पास ये ओ, ओ माइनस, और किससे स्टेबलाइज होगा ये, एन ए प्लस से स्टेबलाइज होगा, ये बना। फिर क्या होगा, हमारे पास ये पहले से ही इलेक्ट्रोफाइल है, यहाँ बनाने की जरूरत पड़ती नहीं है, पहले से ही होता है हमारे पास इलेक्ट्रोफाइल बना बनाया। नाइट्रोजन पर क्या है, पॉजिटिव चार्ज है, तो हमें कुछ भी करके पॉजिटिव चार्ज लाने की जरूरत नहीं है। और इसका काउंटर आयन कौन होता है, सी एल माइनस। तो होगा क्या, ये नेगेटिव चार्ज आएगा यहाँ और ये वाला बॉन्ड शिफ्ट हो जाएगा यहाँ पर। ठीक है, तो मैं इसको आगे लिखूं थोड़ा, क्या होगा, पहले ये बनेगा Double bond O, double bond O रह जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा नेगेटिव चार्ज, बाकी एज it is रहेगा, ठीक है। अब यहाँ पर लिखूं, सॉरी ऑर्थो पर नहीं बनेगा, यहाँ पर क्या प्रोडक्ट बनता है, पैरा बनता है, तो ये नहीं आएगा, ये वाला बॉन्ड कहाँ शिफ्ट होगा, ये वाला बॉन्ड शिफ्ट होगा यहाँ पर, और ये वाला बॉन्ड शिफ्ट होगा यहाँ पर। तो ये जो चार्ज आएगा वो कौन सी पोजीशन पर आएगा, पैरा पोजीशन पर आएगा, क्योंकि पैरा पोजीशन पर जुड़ेगा ना हमारा ग्रुप, तो चार्ज भी कहाँ आना चाहिए, पैरा पर, ठीक है। तो यहाँ पर पैरा पर लिया है। अब हमारे पास इलेक्ट्रोफाइल तो पहले से ही है, N plus double bond N, किससे जुड़ा हुआ है, बेंजीन रिंग से जुड़ा हुआ है, इसका काउंटर आयन कौन है, सी एल माइनस। ये अटैक कर देगा किस पर, नाइट्रोजन पर, क्योंकि नाइट्रोजन पर पॉजिटिव चार्ज है, ठीक है। और क्या बना लेगा, मैं यहाँ नीचे लिख देती हूँ प्रोडक्ट, तीर का निशान लगा दिया, यानी रिएक्शन आगे चल रही है, तो मैं इसको ऐसे लिख दूँ थोड़ा लेटा के। यहाँ पर क्या था, यहाँ पर था double bond, double bond O था, यहाँ पर डबल बॉन्ड है और यहाँ पर ये जुड़ गया इससे, तो एन डबल बॉन्ड एन और ये जुड़ गया बेंजीन रिंग, ठीक है, ये बन गया, ठीक है। अब ये रिंग एरोमेटिक तो नहीं है, ये रिंग एरोमेटिक तो नहीं है, इसकी एरोमेटिसिटी खत्म हो गई है, तो यहाँ से क्या होगा, ये फिर से एरोमेटिक होना चाहिए, तो ये बॉन्ड इधर जाएगा, ये बॉन्ड इधर जाएगा। जैसे ये बॉन्ड इधर से इधर जाएगा तो क्या होगा, यहाँ पर, यहाँ पर क्या होगा, यहाँ से H plus निकलेगा, माइनस एच प्लस, ठीक है, और यहाँ पर H plus आकर जुड़ेगा, तो मैं इसको लिख सकती हूँ माइनस प्लस एच प्लस, है ना। तो यहाँ से निकलेगा H plus और कहाँ जुड़ जाएगा, OH पर आकर जुड़ जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा, ये कुछ इस तरीके से बन जाएगा। ये क्या है हमारी, ये है हमारी एजो डाई, ठीक है, एजो डाई फॉर्म हो जाती है। नोट कीजिए जल्दी से, फिर नेक्स्ट रिएक्शन देखते हैं। हो गया, ठीक है। जो हमारी नेक्स्ट रिएक्शन है वो है, वो एक नेम रिएक्शन है, वो आपने पहले भी पढ़ी होगी या शायद नहीं पढ़ी हो, उसके मिलती जुलती रिएक्शन अभी अभी हम पढ़ चुके हैं, पिछले लेक्चर में पढ़ चुके हैं। कौन सी रिएक्शन थी, गाटरमान कॉच रिएक्शन। ये बिल्कुल उससे मिलती जुलती रिएक्शन है, बिल्कुल वैसे ही होती है। इसका नाम क्या है, इसका नाम है होवेन हॉश अभिक्रिया। कौन सी, होवेन हॉश, होवेन हॉश अभिक्रिया। नेक्स्ट जो हमें पढ़नी है वो है होवेन हॉश अभिक्रिया। बिल्कुल वैसे ही है जैसे गाटरमैन कॉच रिएक्शन होती है, बस रिएजेंट का फर्क है थोड़ा सा। वहां पर एच सी एन यूज होता है, यहाँ पर C H three C N use होता है, ठीक है, इतना सा फर्क है, बाकी मैकेनिज्म सब कुछ वैसा ही है जैसा गाटरमैन कॉच रिएक्शन में होता है। जैसे वहां पर फॉर्मिलीकरण होता है, वैसे यहाँ पर भी क्या होता है, फॉर्मिलीकरण होता है। तो इसमें होता क्या है कि इसमें जो रिएक्शन कराई जाती है वो फिनॉल, ये नॉर्मल फिनॉल, ये कैसा है, मोनोहाइड्रिक फिनॉल है। ये जो हमने फिनॉल लिया ये कैसा है, मोनोहाइड्रिक है, यानी कि इसमें केवल एक हाइड्रोक्सिल ग्रुप है। और ये जो रिएक्शन होती है इसमें किसका होती है, ये होती है क्या कहते हैं, पॉलीहाइड्रोक्सीफिनॉल। पॉलीहाइड्रोक्सीफिनॉल मतलब जिसमें एक से ज्यादा OH ग्रुप हो। बेसिकली हम यहाँ पर रिसोर्सिनॉल लेते हैं। कौन लेते हैं, रिसोर्सिनॉल। अगर आपको याद हो तो नोमेनक्लेचर में हमने बताया था कि रिसोर्सिनॉल क्या होते हैं। तो ये जो रिएक्शन है ये किसके साथ होती है, रिसोर्सिनॉल के साथ होती है ना। तो हम यहाँ लिख सकते हैं कि रिसोर्सिनॉल रिसोर्सिनॉल तथा एल्किल साइनाइड व HCl के मिश्रण, ठीक है, वहां पर क्या था हमारे पास गाटरमैन कॉच में, यहां पर HCN था, हाइड्रोजन साइनाइड, और यहां पर क्या है, यहां पर है हमारे पास एल्किल साइनाइड है, ठीक है। तो क्या होगा, मिश्रण को वहां पर भी हमने क्या लिया था, एक लुईस अम्ल लिया था, निर्जल AlCl3 लिया था, और यहाँ पर हम क्या लेंगे, निर्जल, यहाँ पर भी हम क्या लेंगे, निर्जल AlCl3। वहां पर भी हमने AlCl3 लिया था, यहाँ पर भी लिया है। तो के मिश्रण को निर्जल AlCl3 के उपस्थिति में ईथर विलायक, ईथर विलायक में, यानी कि ये जो विलयन बनेगा किसमें बनेगा, ईथर में बनेगा। तो ईथर विलायक में अभिक्रिया द्वारा, ईथर विलायक में अभिक्रिया द्वारा किसका निर्माण होगा यहाँ पर, जैसा कि उसमें क्या कौन सी रिएक्शन पढ़ी थी हम लोगों ने, जो गाटरमन कॉच रिएक्शन पढ़ी थी, उसमें क्या बना था, उसमें क्या बना था, यहाँ पर उसमें बना था क्या, para hydroxy benzaldehyde major product था, और एक था सैलिसिल्डिहाइड, वो माइनर प्रोडक्ट था। लेकिन यहाँ पर सैलिसिल्डिहाइड तो नहीं बन सकता क्योंकि हमने क्या लिया है, रिसोर्सिनॉल लिया है। तो यहाँ पर क्या बनेगा कि पॉलीहाइड्रोक्सी एरोमेटिक कीटोन बनता है। यहाँ पर क्या बनेगा, पॉलीहाइड्रोक्सी एरोमेटिक कीटोन बनता है यहाँ पर। तो हम यहाँ लिख सकते हैं poly hydroxy polyhydroxy एरोमेटिक कीटोन बनता है। ठीक है, क्या रिएक्शन होगी ये हम देख लेते हैं, फिर मैकेनिज्म देखेंगे इसका। ठीक है, तो ये होगा रिसोर्सिनॉल। क्या होता है रिसोर्सिनॉल? फिनॉल जो होगा, फिनॉल के मेटा पोजीशन पर एक और OH ग्रुप जुड़ा होगा। ये क्या होता है? ये है रिसोर्सिनॉल, रिसोर्सिनॉल है। ठीक है, रिसोर्सिनॉल की रिएक्शन हमको किसके साथ करानी है? एल्किल हाइड्रोजन साइनाइड। हमने यहाँ ले लिया C S three C N ले लिया, साथ में कौन होगा? एच सी एल होगा। किसकी उपस्थिति में? Anhydrous A L C L three की उपस्थिति में। ठीक है, anhydrous A L C L three की उपस्थिति में होगी और हमारे पास क्या बनेगा? हमारे पास प्रोडक्ट जो बनेगा वो ये होगा। यहाँ पर ओ एच ग्रुप, ये ओ एच ग्रुप तो लगा ही हुआ है, और इसके इस वाले OH की पैरा पोजीशन पर, या यूं कह लें इस वाले OH की ऑर्थो पोजीशन पर कौन सा ग्रुप आ जाएगा? आप बता सकते हैं कौन सा ग्रुप आएगा? एक तो सी एच थ्री ग्रुप है, वहां पर कौन सा था? एच सी एन था, और एच सी एन था तो direct C double bond O H group आया था, जबकि यहाँ पर क्या है? सी एच थ्री सी एन है, तो एक कार्बन भी आएगा, तो यहाँ पर क्या बनेगा? सी एच थ्री, यहाँ पर एक कार्बन भी बढ़ जाएगा। वहां पर तो एच था, सी ओ एच था यहाँ पर, और यहाँ पर क्या है? सी एच थ्री सी एन लिया है, तो यहाँ पर एक कार्बन बढ़ जाएगा। तो क्या बन गया? ये कीटोन ही तो बन गया, कीटोन ही तो है। एक तो ये आर ग्रुप है और ये भी क्या है? आर ग्रुप, इधर भी तो कार्बन है ना, तो दोनों आर ग्रुप के बीच में जो सी डबल बॉन्ड होता है उसे क्या बोलते हैं? कीटोन बोलते हैं। तो क्या बन गया ये? एक पॉली हाइड्रोक्सी कीटोन बन गया। या फिर इसका नाम दूं तो क्या हो जाएगा? Two four di hydroxy acetophenone. इसका नाम दूं तो क्या है ये? Two four di hydroxy acetophenone है। नोट कीजिए जल्दी, फिर मैकेनिज्म देखते हैं। देखते हैं मैकेनिज्म।
तो मैकेनिज्म देखते हैं, बिल्कुल वैसा ही मैकेनिज्म होगा जैसा हमने गाटरमान कॉच में देखा था। हमारे पास क्या है, C H three C triple bond N, ऐसे लिख सकते हो मैं सी एन को। यहाँ पर नाइट्रोजन पर लोन पेयर होते हैं, साथ में हमारे पास क्या है, H C L. H C L क्या है, हम जानते हैं अम्ल है। H plus H C L क्या करता है, एच सी एल जो है वो क्या देता है, H plus plus C L minus, यहाँ से एच प्लस मिलेगा। और इस एच प्लस को कौन, यानी कि हम कह सकते हैं एच प्लस और ये क्या है सी एल माइनस, इस एच प्लस को कौन ले लेगा, नाइट्रोजन के लोन पेयर ले लेंगे और क्या बना लेंगे, ये बना लेंगे C H three C triple bond N और यहाँ पर आ गया एच। जैसे ही नाइट्रोजन ने चार बॉन्ड बनाए तो इस पर कैसा चार्ज आ जाएगा भाई, पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा, क्योंकि नाइट्रोजन चार बॉन्ड नहीं बनाता है। फिर आगे क्या होगा, तो ये इलेक्ट्रॉन यहाँ से खींचेगा कार्बन से, जब कार्बन से खींचेगा तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, C double bond N H, इसका पॉजिटिव चार्ज तो हट गया, लेकिन कार्बन से एक बॉन्ड टूटा है तो इस पर कैसा चार्ज आएगा, पॉजिटिव चार्ज। यहाँ पर हमारे पास दूसरा क्या है, सी एल माइनस, तो सी एल माइनस क्या कर देगा, इस पॉजिटिव कार्बन पर अटैक कर देगा और क्या बना लेगा, ये बना लेगा C S three C double bond N H और यहाँ पर कौन जुड़ जाएगा, सी एल। हमने क्या लिया था, हमने लिया है A L C L three और हम जानते हैं A L C L three क्या है, एक लुईस अम्ल है। लुईस अम्ल है तो किसके साथ जुड़ेगा, क्लोरीन के साथ आकर जुड़ेगा। जैसे ही जुड़ेगा इस पर डेल्टा नेगेटिव और ये क्या हो जाएगा, डेल्टा पॉजिटिव हो जाएगा क्लोरीन। क्लोरीन पर पॉजिटिव चार्ज आया तो ये क्या करेगा, अपने इलेक्ट्रॉन वापस लेगा इससे, ठीक है, और क्या बना देगा, ये बना देगा C S three C positive double bond N H, साथ में क्या होगा, A L C L four minus, ठीक है। हम ऐसे लिख सकते हैं, इसको स्टेबलाइज कौन कर रहा है, पॉजिटिव चार्ज को A L C L four minus stabilise कर रहा है। अब ये बन गया हमारे पास इलेक्ट्रोफाइल, ठीक है। और क्या है हमारे पास, हमारे पास है रिसोर्सिनॉल, बना देते हैं रिसोर्सिनॉल ओ एच, यहाँ पर भी क्या है, ओ एच ग्रुप है, ठीक है। हमने, हम जानते हैं क्या होगा यहाँ पर, ये बॉन्ड इधर शिफ्ट होगा, ये वाला बॉन्ड इधर शिफ्ट होगा और ये वाला बॉन्ड कहाँ जाएगा, इधर आ जाएगा, रेजोनेंस होगी, है ना। तो फिर क्या होगा यहाँ पर, ये बॉन्ड तो एज it is है, यहाँ पर है ओ एच और यहाँ पर कैसा रहेगा, पॉजिटिव चार्ज, ये O H as it is रहेगा, ये वाला बॉन्ड इधर शिफ्ट हो गया और यहाँ पर क्या आ गया, नेगेटिव चार्ज। कौन आ गया, नेगेटिव चार्ज। हमारे पास क्या है, हमारे पास है C S three C double bond N H और यहाँ पर क्या है, पॉजिटिव चार्ज है, यहाँ पर क्या है, पॉजिटिव चार्ज है। ये इस पर अटैक कर देगा, ये इस पर अटैक कर देगा तो क्या होगा भाई, जैसे ही अटैक करेगा ये बनेगा हमारे पास Double bond O H positive, और यहाँ पर क्या जुड़ जाएगा, यहाँ पर जुड़ जाएगा C double bond N H, और यहाँ पर कौन आ गया, सी एच थ्री। अब क्या ये रिंग एरोमेटिक है, क्या ये रिंग एरोमेटिक है? नहीं। तो अब ये क्या होना चाहिए, यहाँ पर ओ एच ग्रुप भी है, ठीक है, ये रिंग एरोमेटिक होना चाहिए। तो क्या होगा, ये बॉन्ड इधर शिफ्ट होगा, ये इधर शिफ्ट होगा और ये ऊपर चला जाएगा। तो क्या बनेगा हमारे पास, ये बनेगा ओ एच, यहाँ पर ओ एच पहले से ही था, ठीक है, और यहाँ पर है C double bond N H और सी एच थ्री, ये बन गया। अब हम इसका क्या कराएंगे, जल अपघटन कराएंगे। इसका क्या कराएंगे, जल अपघटन, वो भी कैसा, अम्लीय जल अपघटन कराएंगे। तो यहाँ पर मैं इसको ऐसे लिख सकती हूँ, एच थ्री ओ प्लस के साथ इसकी रिएक्शन कराएंगे। एच थ्री ओ प्लस को ऐसे भी लिख सकते हैं, H plus H two O, यानी अम्ल की उपस्थिति में जल अपघटन कराएंगे हम इसका। तो क्या होगा, मैं रिएक्शन नीचे लिखती हूँ, ये ऐसे है हमारे पास, ठीक है। यहाँ पर कौन अटैक करेगा, एच टू ओ है, हमने क्या लिया है, H plus H two O लिया है ना, अम्ल की उपस्थिति में जल अपघटन करा रहे हैं, H plus H two O लिया है। तो क्या होगा, यहाँ पर एच टू ओ होगा, एच टू के पास क्या होते हैं, लोन पेयर होते हैं, और ये जाकर इस कार्बन पर अटैक कर देगा। जैसे ही कार्बन पर अटैक करेगा, ये बॉन्ड कहाँ शिफ्ट हो जाएगा, नाइट्रोजन पर शिफ्ट हो जाएगा, नाइट्रोजन पर शिफ्ट हो जाएगा। अच्छा हाँ, और एक चीज याद रखना, हमने अम्लीय माध्यम लिया है, तो अम्लीय माध्यम होगा तो H plus को कौन ले लेगा, नाइट्रोजन ले लेगा। तो ये नाइट्रोजन ऐसा रहेगा एन एच टू पॉजिटिव, ठीक है। H plus nitrogen पर लोन पेयर होंगे, वो क्या करेंगे, H plus को पहले ही ले लेंगे, तो ये क्या रहेगा, एन एच टू पॉजिटिव। जैसे ही एन एच टू पॉजिटिव होगा, ये क्या करेगा, बॉन्ड के इलेक्ट्रॉनों को अपनी तरफ खींचेगा। यहाँ पर कौन अटैक कर देगा, एच टू अटैक कर देगा, और ये बॉन्ड कहाँ शिफ्ट हो जाएगा, नाइट्रोजन पर। तो ये बन जाएगा एन एच टू, और जैसे ये बना नाइट्रोजन पर फिर से क्या आ गए, लोन पेयर आ गए, या मैं ऐसे लिखूं नाइट्रोजन पर लोन पेयर आ गए, ये H है, और यहाँ पर कौन जुड़ा हुआ है, O H, H two O जुड़ा हुआ है। जैसे ही एच टू ओ ने तीन बॉन्ड बनाए, ऑक्सीजन पर क्या आ गया, positive charge. Oxygen electronegative atom positive charge झेल नहीं पाएगा, तो यहाँ से क्या करेगा, H plus को ले लेगा। जैसे ही H plus को ले लेगा तो क्या बन जाएगा, यहाँ पर ये बन जाएगा C, यहाँ पर H तो है ही, बाकी क्या रह गया यहाँ पर ओ एच, और ये हो गया एन एच थ्री। चार बॉन्ड बने नाइट्रोजन के, तो नाइट्रोजन पर कैसा आएगा, पॉजिटिव चार्ज। अब ये एक लीविंग ग्रुप है, तो क्या होगा यहाँ पर, ये जो बॉन्ड है ये यहाँ शिफ्ट होगा, ऑक्सीजन और हाइड्रोजन के बीच का बॉन्ड यहाँ शिफ्ट होगा, और यहाँ से एन एच थ्री जो है वो बाहर निकल जाएगा। साथ में यहाँ से कौन निकलेगा, H plus minus H plus minus N H three, ठीक है। और क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा ये बन जाएगा हमारे पास C double bond O, sorry यहाँ पर एच नहीं था, यहाँ पर कौन है, सी एच थ्री ग्रुप है, सी एच थ्री, ठीक है, सही कर लेना, सी एच थ्री। तो ये क्या हो जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा सी एच थ्री। इस तरीके से यहाँ पर भी एक ओ एच ग्रुप है, तो क्या बन गया, ये बन गया two four di hydroxy acetophenone बन गया। क्या बन गया, two four di hydroxy acetophenone. जल्दी से नोट कीजिए मैकेनिज्म, ठीक है। इसकी कुछ और रिएक्शंस रह गई जो हम अपने अपकमिंग वीडियो में यहाँ देख लेते हैं, एक रिएक्शन इसी वीडियो में देख लेते हैं, ठीक है। इसको नोट कीजिए, एक रिएक्शन और देख लेते हैं, जो बची हुई रिएक्शंस हैं उसको अगले वीडियो में कंप्लीट कर देंगे, तो ये यूनिट जो है आपकी कंप्लीट हो जाएगी। नेक्स्ट जो रिएक्शन है ये भी एक नेम रिएक्शन है, ये भी एक नेम रिएक्शन है, कौन सी, libermann nitroso, nitroso, nitroso अभिक्रिया, libermann nitroso अभिक्रिया। या इसे एक और नाम से भी जाना जाता है, या इसको क्या बोलते हैं, नाइट्रोसोकरण। नाइट्रोसोकरण आप बोलोगे ये तो हमने पढ़ चुके हैं, है ना, नाइट्रोसोकरण। नाइट्रोसोकरण नहीं पढ़ा है हमने, नाइट्रीकरण पढ़ा है। क्या पढ़ा है, नाइट्रीकरण पढ़ा है, है ना, याद है ना, जब हमने इलेक्ट्रोफिलिक प्रतिस्थापन अभिक्रिया शुरू की थी तो वहां पर नाइट्रीकरण पढ़ा था। नाइट्रीकरण किससे करते हैं, नाइट्रेटिक मिक्सचर होता है, एच एन ओ थ्री और H two S O four का मिश्रण होता है, है ना। वहां से हमको कौन सा आयन मिला था हम जानते हैं, एन ओ टू पॉजिटिव मिला था, और एन ओ टू पॉजिटिव जाकर किस पर जुड़ गया था, फिनॉल की रिंग पर जाकर जुड़ गया था, इसलिए वहां पर क्या हुआ था, नाइट्रीकरण हुआ था। क्या हुआ था, नाइट्रीकरण। और यहाँ पर क्या होना है, नाइट्रोसोकरण, नाइट्रोसो बनेगा। और नाइट्रोसो अगर आप जानते हो तो इसको बोलते हैं नाइट्रोसो। ये क्या है, नाइट्रोसोनियम आयन है, एनओ पॉजिटिव। तो यहाँ पर NO2 था, वहां पर NO2 positive था, और ये क्या है कि केवल NO positive है, इसको बोलते हैं नाइट्रोसो आयन। तो ये नाइट्रोसो आयन आकर जुड़ेगा, इसलिए इस रिएक्शन का नाम क्या है, नाइट्रोसोकरण। तो देखते हैं इस रिएक्शन में क्या होता है, ठीक है। तो देखते हैं, तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं जब फिनॉल की, फिनॉल को एच टू एस ओ फोर की उपस्थिति में एच एन ओ टू से अभिकृत कराते हैं, अभिकृत कराते हैं तो ऑर्थो व पैरा उत्पाद प्राप्त होता है। ठीक है, ऑर्थो व पैरा उत्पाद प्राप्त होता है। इसे क्या कहते हैं? इसे नाइट्रोसोकरण कहते हैं। इसे क्या कहते हैं? नाइट्रोसोकरण कहते हैं। सबसे पहले नाइट्रोसोकरण होगा। नाइट्रोसोकरण में क्या होगा? पहले हम नाइट्रोसोकरण देखेंगे, फिर libermann nitroso reaction देखेंगे, वहां पर क्या होता है। तो ये है हमारे पास फिनॉल। ठीक है, जब इसकी रिएक्शन कराएंगे एच एन ओ टू के साथ, ठीक है, किसकी उपस्थिति में? H two S O four की उपस्थिति में। टेम्परेचर कैसा रहेगा? लो टेम्परेचर। लो टेम्परेचर का मतलब जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पर रिएक्शन होगी ये। ठीक है, तो यहाँ पर क्या प्राप्त होगा हमको? यहाँ पर हमें दो प्रोडक्ट प्राप्त होंगे, ओ OH, ठीक है, एक तो पैरा प्रोडक्ट प्राप्त होगा, पैरा पोजीशन पर एनओ ग्रुप होगा, ठीक है, और एक क्या प्राप्त होगा हमको? एक प्राप्त होगा ऑर्थो प्रोडक्ट, एक प्राप्त होगा हमें ऑर्थो प्रोडक्ट, यानी ऑर्थो पोजीशन पर क्या होगा? एनओ ग्रुप होगा। तो जो पैरा वाला प्रोडक्ट है वो क्या रहेगा? हमारा मेजर प्रोडक्ट रहेगा। हम जानते हैं, ज़्यादातर शुरुआत से ही बोलती आ रही हूँ कि जो पैरा प्रोडक्ट है वो मेजर रहेगा और ये कैसा रहेगा? माइनर रहेगा, यानी कम मात्रा में बनेगा, और ये वाला प्रोडक्ट जो है ज़्यादा मात्रा में बनेगा। तो ये क्या हो गया, क्या बन गया हमारे पास? ठीक है, दो प्रोडक्ट बन गए, एक ऑर्थो है और एक है पैरा। ऑर्थो है, इसको बोलेंगे, पैरा वाले प्रोडक्ट को बोलते हैं पैरा नाइट्रोसो फिनॉल, और ये क्या हो जाएगा? ऑर्थो नाइट्रोसो फिनॉल। ठीक है, इस रिएक्शन को बोलते हैं नाइट्रोसोकरण। यहाँ पर क्या हुआ है? नाइट्रोसोकरण हुआ है। फिर आगे अगर हम इस रिएक्शन को गर्म करके बनाएं, ये तो अभी जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पर हो रही है, यानी लो टेम्परेचर पर हो रही है, लेकिन अगर हम रिएक्शन को हीट करें, गर्म करें, तो फिर ये रिएक्शन फर्दर अलग तरीके से होती है। यहाँ पर तो हमें दो प्रोडक्ट मिले, लेकिन तब क्या होता है, हमें कलरफुल प्रोडक्ट मिलते हैं, कलर्स प्राप्त होते हैं। कलर प्राप्त हो रहे हैं, इसका मतलब वहां पर क्या बनेंगे? डाई बनेंगे। और जब इस रिएक्शन, इस रिएक्शन को हीट करके बनाया जाता है, गर्म करके बनाया जाता है, उसी रिएक्शन को बोलते हैं हम libermann nitroso अभिक्रिया। पहले हम ये देख लेते हैं ये कैसे बनता है, इसका मैकेनिज्म देख लेते हैं, फिर आगे देखेंगे। हमारे पास क्या है, एच एन ओ टू है। एच एन ओ टू को मैं ऐसे लिख दूं, इस तरीके से लिख दूं। ऑक्सीजन के पास क्या होते हैं, लोन पेयर होते हैं। साथ में हमारे पास क्या है, H two S O four. H two S O four को मैं ऐसे लिख दूं, H plus H S O four minus, ये क्या देगा, एच प्लस देगा। ऑक्सीजन के लोन पेयर क्या करेंगे, एच प्लस को एक्सेप्ट कर लेंगे। तो यहाँ पर क्या बनेगा, N double bond O, और यहाँ से बाहर कौन निकलेगा, H S O four minus यहाँ से बाहर निकल जाएगा। जैसे ही ऑक्सीजन पर पॉजिटिव चार्ज आया, ये क्या करेगा, ये क्या करेगा, ये यहाँ से लोन पेयर क्या करेंगे, यहाँ आएंगे और ये इधर शिफ्ट हो जाएगा, ठीक है। यहाँ से क्या बाहर निकल जाएगा, माइनस एच टू ओ बाहर निकल जाएगा। साथ में हमें क्या बन जाएगा, एन ओ पॉजिटिव मिल जाएगा। क्या मिल जाएगा, एन ओ पॉजिटिव। ये कुछ ऐसा होगा, एन ट्रिपल बॉन्ड ओ और ऑक्सीजन पर कैसा चार्ज रहेगा, पॉजिटिव चार्ज रहेगा, ठीक है। ये बन गया हमारे पास। अब क्या है हमारे पास, फिनॉल है, हम जानते हैं, बाकी की रिएक्शन हम जानते हैं कैसे होगी, करते आ रहे हैं कितने टाइम से, सेम तरीके से, ठीक है। ऑक्सीजन के पास क्या है, लोन पेयर है, ठीक है। पैरा प्रोडक्ट क्या है, मेजर है, तो ये क्या होगा, ये बॉन्ड इधर आएगा, ये बॉन्ड इधर शिफ्ट होगा, और ये बॉन्ड कहाँ जाएगा, पैरा पोजीशन पर, यानी ये कुछ ऐसा हो जाएगा, double bond O H positive, ठीक है। ये बॉन्ड यहाँ शिफ्ट हुआ, ये बॉन्ड यहाँ, यहाँ पर क्या है, नेगेटिव चार्ज। साथ में हमारे पास क्या है, N triple bond O positive, nitrosonium ion है, ठीक है। ये क्या करेगा, अटैक करेगा नाइट्रोजन पर। जैसे ही नाइट्रोजन पर अटैक करेगा, ये बॉन्ड कहाँ शिफ्ट हो जाएगा, ऑक्सीजन पर। तो क्या बनेगा हमारे पास, ये बनेगा, यहाँ पर है double bond O H positive है, ठीक है, ये बॉन्ड है, यहाँ पर क्या बन गया, N double bond O, para product बन गया। अब ये वापस से रिंग क्या होना चाहिए, एरोमेटिक, तो ये बॉन्ड इधर शिफ्ट होगा, ये इधर शिफ्ट होगा, और ये कहाँ चला जाएगा, ऑक्सीजन पर। तो ये वापस से क्या हो गई, एरोमेटिक हो गई। यहाँ से क्या बाहर निकला, माइनस एच प्लस बाहर निकला, और यहाँ पर क्या बन गया, ओ एच बन गया, और यहाँ पर पैरा पोजीशन पर कौन आ गया, एन ओ आ गया, ठीक है। ये क्या बना, पैरा नाइट्रोसोफिनॉल प्राप्त हुआ। कौन प्राप्त हुआ, पैरा नाइट्रोसोफिनॉल। इस रिएक्शन को बोलते हैं नाइट्रोसोकरण। अभी ये क्या हुआ है, नाइट्रोसोकरण हुआ है, लेकिन अभी हमें देखना है कि अगर हम इस मिक्सचर को हीट कर दें, ठीक है, तो क्या होगा। जल्दी से इसे उतारिए, फिर आगे देखते हैं, नोट कीजिए जल्दी से, ठीक है, आगे चलते हैं। ठीक है, तो हम कह सकते हैं कि जब फिनॉल को, यहां पर लिख सकते हैं कि जब फिनॉल को एच एन ओ टू व H two S O four मिश्रण के साथ गर्म करते हैं, क्या करते हैं, गर्म करते हैं, तो क्या प्राप्त होता है, ठीक है। जैसे हम इसे गर्म करेंगे तो क्या होगा, तो यहाँ पर मैं ऐसे लिख सकती हूँ कि ये है रिएक्शन, फिनॉल है, ठीक है, फिनॉल है, साथ में क्या है? एच एन ओ टू है, साथ में क्या है? H two S O four है। लेकिन इस बार हम इसे क्या कर रहे हैं? हीट कर रहे हैं, गर्म कर रहे हैं। और गर्म कर रहे हैं यानी टेम्परेचर बढ़ा रहे हैं, ठीक है। टेम्परेचर बढ़ा रहे हैं तो हमको क्या प्राप्त होता है? हमको क्या प्राप्त होता है? हमें एक कंपाउंड प्राप्त होता है जिसका रंग कैसा होता है? हरे रंग, हरे रंग का यौगिक प्राप्त होता है। क्या प्राप्त हुआ हमको? एक हरे रंग का यौगिक प्राप्त हुआ, ठीक है। क्या हुआ? एक हरे रंग का यौगिक प्राप्त हुआ। अब आगे क्या होगा भाई? हरे रंग का यौगिक प्राप्त हो गया, उसके बाद क्या होगा? उसके बाद फिर हम इसमें एच टू ओ मिलाएंगे। एच टू ओ से क्या करेंगे? इसको तनु करेंगे। जब हम इसमें एच टू ओ मिलाकर इसको तनु करेंगे, डाइल्यूट करेंगे, तो ये जो हरा रंग है इसका कलर चेंज हो जाएगा। हरा रंग जो है वो अब दूसरे कलर में चेंज हो जाएगा। अब क्या होगा? हरे रंग से क्या बन जाएगा? लाल रंग का यौगिक बनेगा। यानी कि हमें विलयन में कैसा रंग दिखाई देगा? लाल रंग दिखाई देगा। इसका मतलब जो हरे रंग का यौगिक था वो किसमें चेंज हो गया? लाल रंग के यौगिक में चेंज हो गया, ठीक है। यानी कि यहाँ पर कलर चेंज हो रहे हैं। और कलर अभी अभी हमने पढ़े थे, कलर कब आते हैं? जब डाई का निर्माण होता है। इसका मतलब यहाँ पर कुछ कुछ ऐसा हो रहा है कि यहाँ पर डाई निर्माण हो रहे हैं ना, डाई की फॉर्मेशन हो रही है। फिर ठीक है, फिर हमने इसकी क्षार के साथ अभिक्रिया कराई। किसके साथ? क्षार के साथ। कौन सा क्षार ले लिया? मान लो हमने क्या ले लिया? एन ए ओ एच ले लिया। एन ए ओ एच क्षार के साथ जैसे ही हम इसे अभिक्रिया कराएंगे या जैसे इसमें क्षार मिलाएंगे तो इसका रंग फिर से चेंज हो जाएगा और अब कैसा हो जाएगा? नीला रंग मिलेगा, यानी कि नीले रंग का यौगिक प्राप्त होगा। जो विलयन होगा उसका रंग कैसा हो जाएगा? नीला। यानी कि अब इसमें क्या है? नीले रंग का कोई यौगिक बन गया है, ठीक है। तो ये जो रिएक्शन होती है इसी को बोला जाता है libermann nitroso अभिक्रिया। तो मैं यहाँ लिख सकती हूँ कि यह अभिक्रिया क्या कहलाती है? यह अभिक्रिया libermann nitroso reaction कहलाती है, ठीक है। ये जो कलरफुल यौगिक बन रहे हैं ये रिएक्शंस क्या कहलाती है? libermann nitroso reaction. ये कब हो रहा है? जब हम हीट कर रहे हैं। जब हमने हीट नहीं किया, नॉर्मल टेम्परेचर पर करा रहे थे तो दो प्रोडक्ट प्राप्त हुआ, ऑर्थो और पैरा। लेकिन जब हीट किया तो हमको कुछ कलरफुल कंपाउंड मिल रहे हैं। तो यहाँ पर ऐसा क्या हो रहा है देखते हैं भाई, इसका मैकेनिज्म देखते हैं, उससे समझ में आएगा। सबसे पहले क्या है हमारे पास? फिनॉल है, फिनॉल है। इसकी रिएक्शन हम किससे करा रहे थे? एच एन ओ टू से, ठीक है। साथ में क्या है? H two S O four का मिक्सचर है। और हम जानते हैं जस्ट अभी अभी हमने रिएक्शन कराई थी ये वाली, जस्ट अभी अभी हमने ये रिएक्शन कराई थी, है ना। ये रिएक्शन कराई थी तो क्या बने थे? दो प्रोडक्ट बने थे, एक ऑर्थो और एक पैरा। लेकिन यहाँ पर जब हम हीट कर रहे हैं तो केवल एक ही प्रोडक्ट बनेगा। कौन सा वाला? पैरा वाला, है ना, क्योंकि वहां पर भी पैरा मैक्सिमम मेजर था, लेकिन अब तो हम हीट कर रहे हैं तो यहाँ पर केवल एक ही प्रोडक्ट बनेगा, पैरा वाला ऑर्थो बनेगा ही नहीं, ठीक है। तो ये ऐसा हो जाएगा, तो इसका मैकेनिज्म हम अभी अभी देख चुके हैं, इसलिए मैं डायरेक्ट बना रही हूँ। ओ OH और ये बन जाएगा एन डबल बॉन्ड ओ, ठीक है। अब आगे क्या होगा, जैसे ही ये बनेगा, जैसे ही ये प्रोडक्ट बनेगा, यहाँ पर क्या होगा, रीअरेंजमेंट होगा। क्या होगा यहाँ पर, रीअरेंजमेंट होगा, यहाँ इसको बोलते हैं आइसोमेरिजेशन। क्या होगा, समावयवीकरण होगा, आइसोमेरिजेशन होगा, क्योंकि हमने हीट किया है ना, ये प्रोडक्ट बनेगा, बनते ही तुरंत आइसोमेराइज हो जाएगा। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, आइसोमेरिजेशन, हिंदी में बोले तो समावयवीकरण हो जाएगा। अब समावयवीकरण में क्या होगा भाई देख लेते हैं। मैं इसको ऐसे लिखूं ओ एच, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होगा, ये जो ऑक्सीजन और हाइड्रोजन के बीच का बॉन्ड है ये ब्रेक होगा और कहाँ पर आ जाएगा, ऑक्सीजन पर आ जाएगा, है ना। यहाँ पर क्या होगा, ये वाला बॉन्ड ब्रेक होगा, यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। ये वाला बॉन्ड क्या करेगा, यहाँ पर आ जाएगा, और ये वाला बॉन्ड क्या करेगा, यहाँ आ जाएगा, और ये वाला बॉन्ड क्या करेगा, ऑक्सीजन पर चला जाएगा। तो यहाँ पर आइसोमेरिजेशन होगी और क्या बनेगा फाइनली देखते हैं, कुछ ऐसा बन जाएगा। यहाँ तो हो जाएगा डबल बॉन्ड ओ, ये डबल बॉन्ड रह गए, ठीक है। यहाँ पर भी क्या हो जाएगा, डबल बॉन्ड एन, और ये बन जाएगा ओ माइनस। यहाँ पर क्या बन जाएगा, ओ माइनस। यहाँ से क्या निकलेगा, एच प्लस। ये बॉन्ड जैसे यहाँ पर शिफ्ट होगा ओ माइनस बनेगा और यहाँ से एच प्लस, तो ये क्या बना लेगा, O H, double bond N O H. और इसको हम पहले भी कभी देख चुके हैं, कहीं देख चुके हैं, याद हो अगर आपको। ये जो कार्बन है, carbon double bond N O H बना है, इसको हम क्या बोलते हैं, ये एक फंक्शनल ग्रुप है, इसको बोलते हैं हम ऑक्सीम। क्या बोलते हैं इसको, ऑक्सीम। इसका मतलब यहाँ पर हमारे पास क्या फॉर्म हुआ, समावयवीकरण से ऑक्सीम का निर्माण हुआ। किसका निर्माण हुआ, ऑक्सीम, ठीक है। इसको बोलते क्या है, ऑक्सीम। तो ये जो ऑक्सीम है इसका नाम क्या है, ऑक्सीम तो फंक्शनल ग्रुप है, और इसको क्या बोलते हैं पूरे को, इसको बोलते हैं क्विनोन। ये क्या बना है, क्विनोन है, तो क्विनोन मोनो ऑक्सीम बना है। क्या बना है, क्विनोन मोनो ऑक्सीम फॉर्म होता है, ठीक है। फिर आगे क्या होगा देखते हैं, फिर आगे क्या होगा, अब ये दोबारा फिनॉल के साथ रिएक्शन कर जाएगी। दोबारा किसके साथ, फिनॉल के साथ रिएक्शन कर जाएगी। फिनॉल कहाँ से आया भाई, हमने यहाँ पर लिया था ना फिनॉल, सारा का सारा फिनॉल एक बार में रिएक्ट तो नहीं कर जाएगा, है ना, कुछ बचेगा भी, और जो बचेगा वो दोबारा जैसे ही ये बनेगी क्विनॉन मोनोऑक्सिम, इसके साथ दोबारा से रिएक्शन कर जाएगा। तो मैं यहाँ लिखती हूँ क्या होगा, यहाँ पर ऐसे लिख देती हूँ मैं, ऐसे बनाती हूँ, यहाँ पर है ओ OH, ठीक है, ये है फिनॉल, साथ में हमारे पास क्या है, ये है O H N double bond यहाँ पर क्या है, डबल बॉन्ड ओ, ठीक है, ये है। अब यहाँ पर क्या होगा देखते हैं, हम यहाँ पर लेंगे अम्ल, यहाँ पर क्या लेंगे हम, अम्ल लेंगे H two S O four, और हम जानते हैं अम्ल का काम क्या है, H plus देना, ठीक है। यहाँ पर क्या है, O H group, O H group का काम क्या है, H plus लेना। तो ये क्या करेगा, यहाँ से अम्ल से H plus प्राप्त होगा, इसको कौन ले लेगा, ओ एच ले लेगा, ठीक है। ओ एच ले लेगा तो यहाँ से क्या होगा, minus H S O four होगा, है ना, H S O four minus बाहर निकलेगा और ये क्या बना लेगा, ओ एच टू प्लस बना लेगा। चलिए पूरा स्टेप दिखाते हैं आपको क्या होगा, ठीक है। ये कुछ ऐसा बनेगा। वैसे तो मैं ये स्टेप स्किप करने वाली थी, डायरेक्ट समझाने वाली थी, बट आप पूरा ही देख लीजिए। तो ये बन जाएगा एच ओ एच, यहाँ पर क्या आ जाएगा, पॉजिटिव एन डबल बॉन्ड, और ये है हमारे पास क्विनोन की रिंग, ठीक है। अब यहाँ से क्या होगा, अब यहाँ से क्या होगा, जे एच टू ओ बाहर निकलेगा, ऑक्सीजन पर पॉजिटिव चार्ज स्टेबल नहीं होता है ना, तो यहाँ से क्या निकलेगा, एच टू ओ बाहर निकलेगा। लेकिन जैसे ही एच टू ओ बाहर निकलेगा, नाइट्रोजन पर कैसा चार्ज आएगा, पॉजिटिव चार्ज आएगा ना। एच टू ओ जैसे ही बाहर निकलेगा, नाइट्रोजन पर क्या आएगा, पॉजिटिव चार्ज आएगा, है ना। और पॉजिटिव चार्ज आएगा तो यहाँ से क्या निकल जाएगा, यहाँ से एच प्लस निकल जाएगा। यहाँ से कौन निकल जाएगा, एच प्लस। कैसे, यहाँ एच प्लस मत निकालिए, आप ऐसे कीजिए, आप ऐसे देखिए, ये बॉन्ड यहाँ शिफ्ट होगा, ये बॉन्ड यहाँ शिफ्ट होगा और ये बॉन्ड यहाँ शिफ्ट होगा। जैसे ही ये बॉन्ड यहाँ शिफ्ट होगा तो यहाँ पर कैसा चार्ज आएगा, नेगेटिव चार्ज आएगा ना। जैसे ये बॉन्ड यहाँ शिफ्ट होगा यहाँ पर कैसा चार्ज आएगा, नेगेटिव। ऐसे दिखाऊं, यहाँ पर कैसा चार्ज आएगा, डेल्टा नेगेटिव चार्ज आएगा, और नाइट्रोजन पर क्या आएगा, पॉजिटिव। तो ये यहाँ पर अटैक कर देगा चार्ज और एच टू ओ यहाँ से बाहर निकल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर ये होगा, या फिर आपको पूरा दिखाती हूँ, वन मिनट, कंफ्यूजन ना रहे आपको किसी भी तरह का। तो मैंने यहाँ पर कर लेती हूँ पहले से ही, ओ एच है, ये बॉन्ड इधर गया, ये बॉन्ड इधर जाएगा, ये बॉन्ड इधर गया, ये बॉन्ड इधर जाएगा और ये बॉन्ड इधर शिफ्ट हो जाएगा। तो ये ऑलरेडी मैं ऐसा बना दूँ इसे, ये बनेगा ओ एच पॉजिटिव और यहाँ पर कैसा चार्ज है, नेगेटिव चार्ज है, और ये वाला बॉन्ड इस तरीके से, तो ये ऐसा बना हुआ है, ठीक है। मैंने यहाँ पर ही शिफ्ट करा दिया इलेक्ट्रॉन को, पैरा पोजीशन पर ले आई हूँ नेगेटिव चार्ज। तो क्या होगा, जैसे ही नेगेटिव चार्ज इस पर अटैक करेगा, यहाँ से एच टू ओ क्या हो जाएगा, बाहर निकल जाएगा। तो यहाँ से क्या लिख दूँ मैं, माइनस एच टू ओ लिख दूँ, और क्या बनेगा हमारे पास, कुछ ऐसा प्रोडक्ट बनेगा, डबल बॉन्ड ओ एच, ठीक है। यहाँ पर एक एच मौजूद है और ये बना लेगा N double bond double bond O, इस तरीके का प्रोडक्ट बना लेगा, ठीक है, इस तरीके का प्रोडक्ट बना लेगा। फिर यहाँ से क्या होगा, फिर यहाँ से क्या होगा, यहाँ से H plus बाहर निकलेगी, रिंग वापस से एरोमेटिक होगी क्योंकि पहले एरोमेटिक थी, ठीक है। तो ये ऐसे यहाँ शिफ्ट होगा, तो यहाँ से क्या बनेगा, ये बनेगा, O H ring फिर से क्या हो गई? एरोमेटिक, यहाँ पर एन है, डबल बॉन्ड, ठीक है, यहाँ पर डबल बॉन्ड, यहाँ पर है डबल बॉन्ड ओ। अब ये ओ पर क्या होते हैं? लोन पेयर होते हैं ना, लोन पेयर होते हैं। यहाँ से क्या निकला है? H plus निकला है। यहाँ से कौन निकला है? H plus. तो इस H plus को कौन ले लेंगे? लोन पेयर ले लेंगे और यहाँ पर क्या बना लेंगे? OH पॉजिटिव बना लेंगे, ठीक है। यहाँ पर क्या बना लेंगे? OH पॉजिटिव बना लेंगे, ठीक है। इस तरह से क्या बन जाएगा? OH पॉजिटिव बन जाएगा। और ये पॉजिटिव है, यहाँ पर क्या बना था? HSO4, तो इसको स्टेबलाइज कौन करेगा? HSO4 minus जो है वो इसको स्टेबलाइज करेगा। और इसी का रंग होता है कैसा? हरा रंग। ये जो यौगिक बना इसी का आपको क्या दिखाई देता है? हरा रंग दिखाई देता है, ठीक है। फिर आगे क्या होगा? फिर हम इसमें क्या मिलाएंगे? H2O मिलाएंगे। आगे क्या मिलाएंगे हम इसमें? H2O मिलाएंगे। तनु करेंगे इसको, H2O मिलाएंगे, तनु करेंगे इसको। हरा रंग प्राप्त हुआ ना मैं, इसका क्या रंग प्राप्त होता है? हरा रंग प्राप्त होता है। और ये क्या बना है? इसको बोलते हैं, ये क्या है? इसका नाम है फिनॉल इंडोफिनॉल हाइड्रोजन सल्फेट। इसका नाम क्या है? फिनॉल इंडोफिनॉल हाइड्रोजन सल्फेट। इसी का कैसा रंग प्राप्त होता है? हरा रंग प्राप्त होता है। जैसे ही हम इसमें H2O मिलाएंगे तो यहाँ से क्या होगा? H2SO4, यहाँ से H plus ले लेगा, HSO4 minus है, यहाँ से H plus ले लेगा और क्या बना लेगा? H2SO4 वापस माइनस हो जाएगा और ये नॉर्मल यौगिक बन जाएगा, है ना। यहाँ पर जगह नहीं बची है, मैं ऊपर मिटाती हूँ, ऊपर लिखते हैं आगे क्या होगा। ठीक है, ये भी मिटा देती हूँ, नोट तो कर ही लिया होगा आप लोगों ने। यहाँ से ले चलते हो, नीचे से ऊपर ले चलते हो, बार बार लिखना पड़ेगा नहीं तो। जैसे ही हम H2O मिलाएंगे, इसमें क्या मिलाएंगे? H2O मिलाएंगे और तनु करेंगे इसको, तो क्या होगा? यहाँ से, यहाँ से हमें ये प्राप्त होगा OH ग्रुप, यहाँ पर N double bond double bond O, ठीक है, यहाँ डबल बॉन्ड है, तो ये प्राप्त होगा, ठीक है, ये प्राप्त होगा। इसी का हमको कैसा रंग प्राप्त होता है? लाल रंग। इसका रंग कैसा होगा? लाल रंग। यहाँ से H2SO4 बाहर निकल जाएगा, H plus को कौन ले लेगा? H two S, H S O four minus, और यहाँ पर कौन बना लेगा? H2SO4 बना लेगा, जो कि वापस निकल जाएगा। यानी ये तो हमका हमारे लिए एक उत्प्रेरक की तरह था, तो उत्प्रेरक की तरह लिया था तो यूज हुआ, फिर वापस से बन गया, तो ये तो बन गया, ये बन गया। इसका रंग कैसा होता है? लाल रंग होता है। इसका नाम क्या था? फिनॉल इंडोफिनॉल हाइड्रोजन सल्फेट। अब हाइड्रोजन सल्फेट हट गया तो इसका नाम क्या होगा? इसका नाम होगा फिनोल। ये जो फिनॉल रिंग है फिनॉल, और ये क्या है? ये है इंडो फिनॉल, ठीक है। क्या बन गया ये? फिनॉल इंडोफिनॉल। इसी का हमको कैसा रंग प्राप्त होता है? इसी का हमको लाल रंग प्राप्त होता है। इसका हमको क्या प्राप्त होता है? लाल रंग प्राप्त होता है, ठीक है। आगे हम जैसे इसमें क्षार मिलाएंगे, जैसे ही इसमें हम क्षारीय विलयन मिलाएंगे, ठीक है, जैसे ही हम क्षारीय विलयन मिलाएंगे NaOH, हम जानते हैं ये क्या होता है, OH माइनस Na plus, और यहाँ पर क्या है हमारे पास, यहाँ पर है OH, और ये जो होता है प्रोटॉन एसिडिक होता है, तो ये यहाँ से H plus ले लेगा, ये बॉन्ड यहाँ शिफ्ट हो जाएगा, तो यहाँ से क्या हो जाएगा, माइनस एच टू हो जाएगा, और माइनस एच टू हो जाएगा तो ये कुछ ऐसा बनेगा, यहाँ पर क्या बन जाएगा, O minus, ठीक है, O minus, ये माइनस बन गया, इसको कौन स्टेबलाइज करेगा, Na plus, और इसी का हमको कैसा रंग प्राप्त होता है, इसी का हमको प्राप्त होता है नीला रंग, ठीक है, ये क्या प्राप्त होता है, नीला रंग प्राप्त होता है। और ये क्या बन गया, ये इंडोफिनॉल का सोडियम लवण बन गया, इसका नीला रंग होता है। अब ये क्या था, इंडोफिनॉल था ना, तो ये क्या है, हम यहाँ लिख सकते हैं फिनॉल इंडोफिनॉल का सोडियम लवण, सोडियम लवण, क्योंकि Na plus से स्टेबलाइज हो रहा है तो सोडियम लवण बन गया, और इसका हमको क्या प्राप्त होता है, नीला रंग प्राप्त होता है। तो ये जो ओवरऑल रिएक्शन है ये ही कहलाती है हमारी लीवरमैन, लीवरमान नाइट्रोसोकरण अभिक्रिया, ठीक है, लीवरमान नाइट्रोसोकरण अभिक्रिया। यहाँ पर अलग-अलग तरह के कलर प्राप्त होते हैं, लेकिन ये कब है, जब हमने नाइट्रो, नाइट्रोसोकरण जो मिक्सचर था जिसमें NO plus प्राप्त हो रहा था उसको हीट किया है फिनॉल के साथ, तब, यानी टेम्परेचर बढ़ाने पर ये रिएक्शन होती है, ठीक है। ये भी एक इंपॉर्टेंट रिएक्शन है, ठीक है। बाकी की रिएक्शंस देखेंगे हम नेक्स्ट लेक्चर में। अभी के लिए thank you.